नमस्ते दोस्तों, मैं हूं राहुल जैन, आपका अपना हेल्थ एंड वेलनेस कोच। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे positivemillets के बारे में, जिनको drkhadervali जी ने siridhanya millets भी कहा है। ये ऐसे मिलेट्स हैं कि इसका अगर हम नित्य प्रति सेवन करते हैं तो हम विभिन्न प्रकार के रोगों से मुक्ति पा सकते हैं और वो परमानेंटली हमसे कोसों दूर चले जाते हैं। दोस्तों, श्रीधान्य मिलेट्स को positivemillets इसलिए कहा जाता है कि जब भी हम इसका सेवन करते हैं, जो भी रोग हमारे शरीर में हैं वो धीरे-धीरे ठीक होने लगते हैं। और इसका सबसे बड़ा कारण है इसके अंदर प्रेजेंट फाइबर की मात्रा, जो 8% से लेके 12.5% के बीच में होती है, और वो भी एक सिलिंड्रिकल पैटर्न में, यानी कि पहले कार्बोहाइड्रेट, फिर फाइबर, फिर कार्बोहाइड्रेट और फिर फाइबर। और जिससे जब भी हम इसका सेवन करते हैं हमारे शरीर में ग्लूकोज का इम्बैलेंस नहीं होता है और धीरे-धीरे एक निश्चित मात्रा में कार्बोहाइड्रेट ग्लूकोज के कम में कन्वर्ट होके हमारे खून में पहुंचता है। इसी कारण से इसको positivemillet कहते हैं। positivemillet के अंदर सबसे पहले आता है foxtailmillet, जिसको हिंदी में हम कांगनी भी बोलते हैं। इसके अंदर होता है 8% फाइबर और ये येलोइश कलर का होता है। अगर हम बात करें कि ये किन-किन रोगों में अपना काम करता है, तो सबसे पहले आता है नर्वस सिस्टम से जुड़ी समस्या, जिसमें कि फिट्स, पार्किंसन, अल्जाइमर, ऑटिज्म, ये सब रोग आते हैं। और सेकंड आता है इसमें जॉइंट्स रिलेटेड प्रॉब्लम, जिसमें आता है arthritis, ऑस्टियोपोरोसिस एक्सेट्रा। अब थर्ड आता है इसमें नर्व से जुड़ी हुई समस्या, जिसमें साइटिका और सर्वाइकल से जुड़ी हुई समस्या आती है। और लास्ट में आता है लंग्स प्रॉब्लम, जिसमें कि ब्रोंकाइटिस, asthma आदि आते हैं। तो इन सभी रोगों में अगर कोई व्यक्ति परेशान है तो वो अगर नित्य प्रति foxtailmillet का सेवन करता है तो उसका रोग जल्दी ही ठीक होने लगता है। अब सेकंड नंबर पे आता है kodomillet, जिसके अंदर 9% फाइबर होता है और इसका साइज पांचों मिलेट में सबसे बड़ा होता है। इसको हिमालयन मिलेट भी बोलते हैं। और इसके अंदर खास बात यह है कि इसका जो रंग होता है वो पिंकिश रेड कलर का होता है। दोस्तों, जब भी आप इसको वॉश करोगे तो अक्सर ये थोड़ा सा कलर आपका छोड़ता है, तो आप डरिएगा मत, ये कोई पॉलिश नहीं है, इसका ये नेचुरल कलर है। और कुछ लोग इसको बार-बार वॉश करते हैं इसका कलर निकालने के लिए, तो ऐसा बिल्कुल नहीं करना, क्योंकि ये एक तरीके से उसका न्यूट्रिशन ही है जो आप बार-बार वॉश करके दूर कर रहे हो, उसको हटा रहे हो। तो सबसे पहले जानते हैं ये किन-किन रोगों में अपना काम करता है। तो इसका सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन है कि ये हमारे ब्लड को प्योरीफाई करता है और ब्लड से जुड़ी हुई जो भी समस्या है उसमें ये बड़े कारगर तरीके से अपना काम करता है। तो सबसे पहले जानते हैं ब्लड के जो पहला एक इंपॉर्टेंट पार्ट है वो है आरबीसी यानी कि रेड ब्लड सेल, और उससे जुड़ी हुई अक्सर जो समस्या आती है महिलाओं के अंदर वो होती है अनीमिया की, जिसमें कि आपका हीमोग्लोबिन लेवल डाउन हो जाता है। तो जो व्यक्ति या जो महिलाएं जिनको भी अनीमिया की समस्या है, जिनका हीमोग्लोबिन लेवल कम रहता है, अगर वो नित्य प्रति kodomillet का सेवन करते हैं तो उनका हीमोग्लोबिन लेवल या अनीमिया से जुड़ी हुई समस्या दूर हो जाती है। अब सेकंड आता है ब्लड के अंदर इंपॉर्टेंट पार्ट, वो है डब्ल्यूबीसी यानी कि व्हाइट ब्लड सेल, जो हमारी इम्यूनिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल है। और अगर हम kodomillet का रेगुलर सेवन करते हैं तो हम लो इम्यूनिटी से निजात पा सकते हैं, यानी कि हमारी इम्यूनिटी बूस्टअप होती है। हमारी जो ऑटो इम्यून disease हैं जिसमें कि आपकी रूमेटॉइड arthritis आता है और बहुत प्रकार की अन्य बीमारियां आती हैं, वो भी ऑटो इम्यून डिसीज ठीक होने लगती हैं kodomillet के सेवन करने से। अब तीसरा ब्लड का इंपॉर्टेंट पार्ट है प्लेटलेट्स, जो अक्सर डेंगू की कंडीशन में काफ़ी डाउन हो जाती है। तो इस दौरान अगर हम नित्य प्रति kodomillet का सेवन करेंगे तो हमारी प्लेटलेट्स की संख्या भी बढ़ने लगती है। और जो ब्लड का जो तीसरा इंपॉर्टेंट पार्ट है यानी कि प्लेटलेट्स, इससे जुड़े हुए रोगों में भी यह अपना बहुत ही इंपॉर्टेंट काम करता है। अब आता है एक और काम इसका जो है ब्लड cancer. तो जिन लोगों को ब्लड cancer है अगर वो भी kodomillet का सेवन करेंगे तो उसमें उनको आराम मिलेगा। दोस्तों इन सब के बावजूद एक और भी इम्पॉर्टेंट फंक्शन है, वो यह है कि जिनके खून में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा या ट्राइग्लिसराइड की मात्रा बढ़ी हुई है, अगर वो भी kodomillet का सेवन करते हैं तो उनमें भी फ़ायदा पहुंचाएगा। और जो व्यक्ति एलर्जिक की समस्या से बहुत ही परेशान, यानी कि ऐसे एनवायरनमेंट में जाते हैं जहां हल्की सी धूल होने से उनको लगातार छींकें आती हैं या किसी भी कारण से वो किसी भी प्रकार की allergy से बहुत ज़्यादा परेशान है, अगर वो भी kodomillet का सेवन करेंगे तो उनको भी फ़ायदा मिलेगा। अब अंत में मैं एक और इसका इंपॉर्टेंट फ़ायदा बताने जा रहा हूँ, वो यह है कि जिन लोगों को किडनी से जुड़ी हुई समस्या है, अगर वो kodomillet का सेवन करते हैं तो वो किडनी से जुड़ी हुई समस्याओं को भी दूर कर सकते हैं। तो दोस्तों इनको ध्यान से नोट कर लीजिए, क्योंकि यह जानकारी बहुत ही कीमती है जो drkhadervali जी ने अपनी सालों की मेहनत से तैयार किया है, तो इसको ध्यान से नोट कर लीजिए।
अब तीसरे नंबर पे आता है barnyardmillet, जिसके अंदर 10% फाइबर होता है और इसका जो कलर है वो क्रीमिश वाइट होता है। अब बात करते हैं कि इसको हिंदी में बोलते क्या हैं, तो इसको हम नॉर्मली आम भाषा में सवा के चावल बोलते हैं और ये नॉर्थ इंडिया में फास्टिंग के दौरान बहुत ही ज़्यादा खाया जाता है। अगर हम सही तरीके से और रेगुलर बेसिस पे barnyardmillet का सेवन करेंगे तो यह पहले इंपॉर्टेंट रोल में हमारे लीवर को डिटॉक्सीफाई करता है, यानी कि उसको क्लीन करता है, उसमें जो जो इम्प्योरिटीज़ जमा है, जो जो टॉक्सिन्स इकट्ठा है उनको निकाल देता है। और लीवर से जुड़ी हुई जो भी समस्या है, चाहे वो जॉन्डिस हो, चाहे वो टाइफाइड हो, वो भी इसके सेवन से ठीक होने लगते हैं। सेकेंडली, ये जो लोग गॉल ब्लैडर स्टोन से परेशान हैं, अगर वो भी barnyardmillet का सेवन करते हैं या सवा के चावल का सेवन करते हैं तो उनमें भी यह लाभ पहुंचाएगा। दोस्तों, अब फोर्थ नंबर पे आता है littlemillet, जिसके अंदर 10% फाइबर है और ये भी क्रीमिश वाइट कलर का है। इसको हम कुटकी के नाम से भी जानते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं इसके इंपॉर्टेंट फंक्शन क्या है। तो इसका सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन है हार्मोनल इम्बैलेंस को दूर करना, और इसी के कारण आज हमारी यंग जनरेशन बहुत ही परेशान है। ये किन किन रोगों में काम करता है, चलिए जानते हैं। दोस्तों, हार्मोनल इम्बैलेंस की वजह से आज के समय में हमारी युवा पीढ़ी या हम बोलेंगे हमारे सीनियर्स भी थायराइड की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान है। तो थायराइड को ठीक करने में भी हमारा ये मिलेट बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है। इसके अलावा जो महिलाएं पीसीओडी से बहुत ज़्यादा परेशान हैं, वो भी अगर रेगुलर बेसिस पे littlemillet का सेवन करती हैं तो उनमें भी यह लाभ पहुंचाएगा। और पुरुषों में भी जिनको लो स्पर्म काउंट की समस्या है, वो भी अगर littlemillet का सेवन करते हैं तो उनकी यह समस्या दूर हो जाती है। एक और चीज़, आज के समय पे आज बहुत सारे लोगों को हेयर फॉल की समस्या परेशान कर रही है, जो कहीं ना कहीं हार्मोनल इम्बैलेंस की वजह से भी होता है। तो अगर वो littlemillet का सेवन करते हैं तो उनका हेयर फॉल भी कहीं ना कहीं रुक जाएगा। दोस्तों, अब लास्ट मिलेट आता है जो है browntopmillet, जिसके अंदर सबसे ज़्यादा फाइबर की मात्रा होती है, वो है 12.5%। इसको हरी कांगनी भी बोलते हैं और ग्रीनिश कलर का होता है। दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं इसके क्या-क्या फंक्शन हैं और ये किन-किन रोगों में काम करता है। तो इसकी जो पहली प्रॉपर्टीज़ है वो सेम है फॉक्सटेल प्रॉपर्टीज़ की तरह, और जितने प्रकार के रोग foxtailmillet ठीक करता है, अगर हम साथ में browntopmillet भी लेते हैं तो यह भी उन्हीं रोगों को ठीक करने में अपना काम करेगा, जैसे कि नर्वस सिस्टम से जुड़ी हुई समस्या, लंग से जुड़ी हुई समस्या, जॉइंट से जुड़ी हुई समस्या और नर्व से जुड़ी हुई समस्या। तो इन सब रोगों में भी browntopmillet काम करेगा। साथ ही साथ ये जो स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं जैसे कि एक्जिमा आदि, उनमें भी यह अपना काम करता है। और इसका जो बहुत ही इम्पॉर्टेंट फंक्शन है वो है डाइजेस्टिव सिस्टम से जुड़ी हुई समस्याओं को ठीक करना, जिसमें कि acidity, constipation आदि आते हैं। तो अगर किसी को constipation, acidity, गैस बनना, ये जो डाइजेशन से जुड़ी हुई समस्या है, अगर वो भी browntopmillet का सेवन सही तरीके से करता है, जो हम अभी आगे जानेंगे, तो वो भी अपने डाइजेस्टिव प्रॉब्लम को दूर कर सकता है। इसके अंदर एंटी कैंसरस प्रॉपर्टीज़ होती हैं और यह सभी प्रकार के cancer को ठीक करने में अपना एक बहुत ही महत्वपूर्ण रोल निभाता है। चाहे वो गले का cancer हो, चाहे वो मुंह का cancer हो, चाहे वो खून का cancer हो, इन सभी रोगों में यह browntopmillet अपना इम्पॉर्टेंट फंक्शन निभाता है। और अंत में यह रेक्टम से जुड़े हुए रोगों को भी ठीक करने में अपना एक इम्पॉर्टेंट रोल निभाता है, जिसमें आते हैं पाइल्स, फिशर, फिस्टुला आदि। तो दोस्तों, अभी तक हमने पांचों मिलेट्स के बारे में बहुत ही विस्तार से जाना और मैं आशा करता हूं कि आपने यह जानकारी अपनी कॉपी या नोटबुक में ज़रूर लिखी होगी। मैंने एक अलग से हर एक मिलेट पे बहुत ही डिटेल्ड वीडियो बनाई हुई है, जिसका भी लिंक नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आप लिंक पे जाइए और आप बहुत ही डिटेल्ड में siridhanya millets के बारे में जान सकते हैं। और दोस्तों, अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं, मेरे से अपॉइंटमेंट लेना चाहते हैं या अपना एक कस्टमाइज्ड diet plan तैयार करना चाहते हैं, तो आप नीचे दिए गए नंबर पे अपनी रिक्वेस्ट भेज सकते हैं और आप मुझसे जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप drkhadervali जी की फ्री पीडीएफ बुकलेट चाहते हैं जो हिंदी और इंग्लिश में अवेलेबल है, तो नीचे दिए गए नंबर पे WhatsApp कर दीजिए और मैं कोशिश करूंगा कि जल्दी से जल्दी आपको वो सॉफ्ट कॉपी भेज सकूं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से शुक्रिया और मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाइए, जिससे कि मिलेट्स की अवेयरनेस हम ज़्यादा से ज़्यादा फैला सकें। तो दोस्तों, चलिए मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।